आदाब, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Pal Pal News के न्यूज़ रूम से मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. जब से भारत सरकार ने चीन के उनसठ ऐपों को बंद किया है, तब से गोदी मीडिया काफ़ी ज़्यादा उत्साहित नजर आ रहा है, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि गोदी मीडिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के बारे में इतने कसीदे पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं कि जिसकी सारी हदें पार कर दी गई हैं, जिसमें कुछ एक पत्रकार तो इतना आगे निकल गए मोदी सरकार के तलवे चाटने में कि वो ये दिखाने से भी बाज नहीं आए कि चीन पर मोदी का एयर स्ट्राइक। आखिरकार ये तो वही बात हुई कि मेरा मेरे पड़ोसी से ज़मीन को लेकर के विवाद चल रहा था और मेरे पड़ोसी ने मेरी ज़मीन हड़प ली और मैंने अपने पड़ोसी को व्हाट्सएप पर ब्लॉक कर दिया और दे दिया मुंहतोड़ जवाब। आखिरकार ये किस तरीके का मुंहतोड़ जवाब था जिसके बाद सवालों के घेरे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार तो है, पर सवालों के घेरे में है तो देश की मीडिया, जो देश की मीडिया कसीदे पढ़ रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उनसठ ऐप बैन करने के बाद, जिसे मुंहतोड़ जवाब बताया जा रहा है, उसे लेकर के देश के बुद्धिजीवियों ने सवाल खड़े कर दिए हैं। जिसी में से एक जाने माने फिल्म डायरेक्टर Anuraag Kashyap, जो लगातार मोदी सरकार की नीतियों पर गोदी मीडिया जिस तरीके से पत्रकारिता कर रहा है उसके खिलाफ मुखर होकर के हर बार बोलते हुए नजर आए हैं। तो इसी पर अनुराग कश्यप ने गोदी मीडिया को घेर लिया है, तो वहीं कांग्रेस ने भी सवाल खड़े किए कि आखिरकार ऐप को जो बैन किया और जो पीएम केयर फंड में इन ऐपों से पैसा लिया गया, क्या वो पैसा वापस करेगी या ये एक दिखावा है मोदी सरकार का? आखिरकार पूरा मामला क्या है, एक बार उस पर नजर डाल लीजिए। चीन पर बड़ी कार्रवाई करते हुए भारत सरकार ने उनसठ चाइनीज ऐप को बैन कर दिया। जैसे ही इस फैसले की घोषणा हुई, गोदी मीडिया के पत्रकार दलाली के अंतिम चरण में पहुंच गए। गोदी मीडिया के पत्रकारों ने इसे डिजिटल एयर स्ट्राइक बता दिया। इसी पर तंज कसते हुए जाने माने फिल्म डायरेक्टर Anuraag Kashyap ने कहा, कोई हमारी सीमा में घुसा ही नहीं, पापा ने फिर भी सर्जिकल स्ट्राइक कर दी, नटराज फिर से चैंपियन। आपको बता दें कि हमारे बीस जवानों की शहादत के बाद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक बयान खूब सुर्खियों में रहा, जहां उन्होंने कहा था कि कोई हमारे सीमा में घुसा नहीं है और दलाल पत्रकार इसका डंका पीटने लगे, जैसे ऐप बैन के फैसले को डिजिटल एयर स्ट्राइक बताकर इसका डंका पीट रहे हैं। इन दलाल पत्रकारों की इतनी हिम्मत नहीं हुई सवाल पूछने की, कोई हमारी सीमा में घुसा हुआ नहीं था तो बीस जवानों की शहादत कैसे हुई? और अब सवाल ये है कि अगर कोई हमारी सीमा में आया जी नहीं पैच। और अब सवाल ये है कि अगर कोई हमारी सीमा में आया ही नहीं तो फिर भारत ने डिजिटल एयर स्ट्राइक क्यों किया, और अगर चीन हमारी सीमा में आया था तो डिजिटल एयर स्ट्राइक ही क्यों, एयर स्ट्राइक क्यों नहीं किया? आपको बता दें कि हम उस दौर में जी रहे हैं जहां गोदी मीडिया के पत्रकार सरकार से सवाल पूछने के बजाय विपक्ष पर सवाल पूछते हुए नजर आते हैं। भाजपा द्वारा राजीव गांधी फाउंडेशन की फंडिंग पर सवाल उठाए जाने के बाद कांग्रेस ने सरकार पर पलटवार किया। कांग्रेस ने रविवार को आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री नागरिकता सहायता एवं आपदा स्थिति राहत कोष में चीनी कंपनियां दान दे रही हैं। इसी के साथ ही कांग्रेस ने पूछा कि जब भारत और चीन के बीच लद्दाख में सीमा पर तनावपूर्ण गतिरोध चल रहा है तो इस रकम को स्वीकार क्यों किया जा रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने बीते छह साल के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ 18 मुलाकातों पर भी सवाल उठाए और पूछा कि उन्होंने चीन को अब तक क्यों हमलावर नहीं कहा। सिंघवी का ये बयान प्रधानमंत्री के रेडियो पर मन की बात कार्यक्रम के दौरान ये कहने के कुछ घंटों के बाद आया, लद्दाख में उसकी जमीन पर बुरी नजर रखने वालों को भारत में उचित जवाब दिया जाएगा। सिंघवी ने कहा, मैं प्रधानमंत्री से अनुरोध करता हूं कि वे कहें कि चीन हमलावर है। सिंघवी ने डिजिटल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, सबसे ज्यादा चिंताजनक और सतर्क करने वाला तथ्य यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चीनी कंपनियों से अपने पीएम केयर्स कोष में दान की रकम प्राप्त की। उन्होंने कहा, भारत के प्रधानमंत्री चीनी कंपनियों से विवादास्पद और अपारदर्शी तरीके से सैकड़ों करोड़ रुपए का दान स्वीकार कर अपनी स्थिति से समझौता करेंगे तो वह चीनी आक्रामकता के खिलाफ देश की रक्षा कैसे करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी को जवाब देने की जरूरत है। पीएम केयर्स फंड कोविड नाइन्टीन हम महामारी के कारण आने वाली किसी भी आकस्मिकता स्थिति से निपटने के उद्देश्य से इस साल मार्च में बनाया गया था। तब से ही कुछ विपक्षी दलों की ये मांग रही कि इस फंड में आने वाले दान को सार्वजनिक किया जाए। सिंघवी ने यह भी आरोप लगाया कि भाजपा के 2007 से ही चीन की कम्युनिस्ट पार्टी सीपीसी से संबंध रहे हैं और राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी और अमित शाह जैसे उसके अध्यक्षों का चीन के साथ अधिकतम संपर्क रहा है। उन्होंने दावा किया कि भारत के इतिहास में ऐसा कोई राजनीतिक दल नहीं है जिसकी अध्यक्षों का बीते तेरह वर्षों में चीन के साथ इतना संपर्क रहा है। उन्होंने कहा कि जनवरी 2007 और अक्टूबर 2008 में सिंह की सीपीसी से बात हुई। जनवरी 2011 में गडकरी पांच दिन के आधिकारिक दौरे पर चीन गए और शाह ने 2014 की शुरुआत में पार्टी विधायकों के एक प्रतिनिधि मंडल को चीन भेजा। सिंघवी ने कहा कि इस सरकार के लिए लगता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा महत्वपूर्ण नहीं है। उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि इस सरकार के लिए महत्वपूर्ण मैं, मेरा, मेरे लिए। और राजीव गांधी फाउंडेशन कांग्रेस प्रवक्ता ने मांग की कि मोदी को कहना चाहिए कि चीन ने भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ की और चौकियों व जमीन पर कब्जा किया। सिंघवी ने कहा कि प्रधानमंत्री को कहना चाहिए कि हम समझौता नहीं करने जा रहे हैं और हम चीन को वापस खदेड़ने उन्होंने कहा कि अगर वह ऐसा करेंगे तो विपक्ष समेत पूरा देश उनके पीछे खड़ा रहेगा। लद्दाख की गलवान घाटी में चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के साथ हिंसक झड़प में शहीद हुए 20 जवानों को श्रद्धांजलि देते हुए प्रधानमंत्री ने रेडियो पर मन की बात में कहा कि भारत के वीर सपूतों ने दिखा दिया कि वे कभी भी मां भारती के गौरव को आंच नहीं आने देंगे। उन्होंने चीन का नाम लिए बगैर लद्दाख में भारत की भूमि पर आंख उठाकर देखने वालों को करारा जवाब मिला है। भारत मित्रता निभाना जानता है तो आंख में आंख डालकर देखना और उचित जवाब देना भी जानता है। कांग्रेस चीनी घुसपैठ और लद्दाख में सीमा पर गतिरोध को लेकर देश के प्रधानमंत्री पर देश को गुमराह करने का आरोप लगा रही है। पार्टी ने विशेषज्ञों और उद्धृत करते हुए दावा किया कि चीन ने भारतीय चौकियों और जमीन पर कब्जा जमा लिया है। दूसरी तरफ भाजपा ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया कि उसके राजीव गांधी फाउंडेशन ने चीन से धन लिया। फाउंडेशन की अध्यक्ष सोनिया गांधी हैं। पीएम केयर्स कोष का जिक्र करते हुए सिंघवी ने कहा कि खबरों के मुताबिक 20 मई तक इस कोष में 9,678 करोड़ रुपए आए थे। उन्होंने हालांकि इस बारे में और विवरण नहीं दिया। सिंघवी ने कहा कि चौंकाने वाली बात यह है कि चीनी सेनाओं के हमारे क्षेत्र का अतिक्रमण करने के बावजूद प्रधानमंत्री को इस कोष में चीनी कंपनियों से धन प्राप्त हुआ। क्या प्रधानमंत्री जवाब देंगे कि 2013 में चीनी शत्रुता के बावजूद इन उन्हें इस कोष में चीनी मदद क्यों मिली? उन्होंने आरोप लगाया कि इस विवादास्पद कोष में हुई वे सात करोड़ रुपए, टिकटॉक ने 30 करोड़ रुपए, पेटीएम ने 100 करोड़ रुपए, शियोमी ने 15 करोड़ रुपए और ओप्पो ने 1 करोड़ रुपए दान दिए हैं। Bureau report, Pal Pal news. तो दोस्तों, आपने देखा कि पीएम केयर फंड में चाहे टिकटॉक हो, चाहे चीन के तमाम ऐप हो, अपो ओप्पो हो, तमाम वो ऐप जिससे करोड़ों का चंदा लिया गया और इस महामारी से निपटने के लिए जो चंदा लिया गया उस चंदे का इस्तेमाल किस तरह से हुआ, क्या उस पैसे को लेकर के मोदी सरकार जो है बिहार चुनाव लड़ना चाहती है, क्या जो पैसे दान में लिए गए वो भी पैसे वापस किए जाएंगे या नहीं किए जाएंगे, इसका जवाब हमारी गोदी मीडिया को मांगना था सरकार से। पर हम उस दौर में जी रहे हैं जहां सवाल सरकार से पूछना गुनाह माना जाता है और अगर आप सवाल पूछते हैं तो आपको या तो मरवा दिया जाता है या आपको नौकरी से हाथ धोना पड़ता है। पर गोदी मीडिया तलवे चाटने में मशहूर है, उसने सरकार से चीन को लेकर के कोई सवाल नहीं पूछा, पर जाने माने बुद्धिजीवी जो हैं वो लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं और ये साफ तौर पर कहा कि मन की बात में बैठ करके देश के प्रधानमंत्री ने जनता को संबोधन किया और ये कहा कि हमारे देश में कोई नहीं घुसा है और किसी तरह की, की कोई झड़प नहीं हुई है। इस पर हमारी मीडिया को सवाल पूछना चाहिए था कि अगर कोई घुसा नहीं तो हमारे 20 जवान शहीद कैसे हुए, इस पर किसी ने सवाल नहीं पूछा और सिर्फ पूछा गया तो चीनी ऐप को बंद करने के बाद मोदी सरकार की तारीफों के पुल बिहार चुनाव को देखते हुए किस तरीके से बांधने हैं उस पर पूरी गोदी मीडिया लगी हुई है। पर भले ही गोदी मीडिया सवाल पूछे या ना पूछे, हम लगातार सवाल पूछेंगे कि आखिरकार जो पीएम केयर फंड में इन ऐपों से पैसा लिया गया, क्या वो पैसा भी लौटाएगी मौजूदा सरकार या सिर्फ एक महज दिखावा है और उस दिखावे के चलते ये दिखाने की कोशिश की जा रही है बिहार चुनाव नज़दीक है तो सारे त्योहार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को याद आ रहे हैं, चीन का जिक्र वो कर नहीं रहे। और जिस तरह से लगातार भारतीय जनता पार्टी के जो प्रवक्ता हैं वो लगातार सेना के जवानों का अपमान कर रहे हैं, इस पर सवाल पूछा जाना चाहिए था, पर हर कोई इससे कोसों दूर खड़ा हुआ नजर आ रहा है। मैं ऐसी ही तमाम खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, शुक्रिया।